हलो बच्चो अश्टेटी कलास में आपका स्वागत है चार खन बोर्ड कलासिक सीन दिवास मेंजरी का क्यूशन आंसर हम लेकर आए है चैप्टर एट चैप्टर का नाम है बुढधा बैल और सियार इस कहानी को हम क्यूशन आंसर हम करेंगे तो क्यूशन आपने पास रखें ताकि क्यूशन आंसर कर सके तो बुढधा बैल और सियार इसका पहला क्यूशन है जब बैल बुढधा हो गया तो उसका मालिक उसे जंगल में छोड़ाया क्या किसान को ऐसा करना चाहिए था अपने उतर के पक्ष में तरक दीजिये तो ऐसा तो बिल्कु नहीं करना चाहिए तो इसका उतर होगा इस प्रकार से नहीं किसान को ऐसा नहीं करना चाहिए था आखिर उस बैल ने पुरी जिंदगी उसके खेतों में काम किया अंत समय में उसे जंगल में छोड़ाना कहीं से अच्छी बात नहीं है उसे घर पर रखना चाहिए था ठीक है तो बैल पर अन्याय हुआ था दूसरा प्रस्ण बैल ने गुफा को अपने लिए उप्यूक्त क्यों समझा तेसका उतर होगा क्योंकि वह अस्थान चारे पानी एवं सुरक्षा की दिरिष्टी से काभी अच्छा था बैल ने सभी परिस्तित्यों का आकलन किया और वही सुकसानती के साथ आराम से जिंदगी बिताने का निश्चे किया तेसलिए बैल ने उस गुफा को उप्यूक्त समझा तिसरा प्रस्ण जंगल में बैल का सबसे घनिश्ट कौन बन गया तिसका उतर होगा जंगल में बैल की अनिजानवरों से दोस्ती हो गई सियार से उसकी घनिष्टता ज्यादा हो गई थी तो सबसे घनिष्ट कौन बन गया था तो वह सियार बन गया था चौथा प्रस्न सेर को अपनी तरफ आता देखकर भी बैल क्यों नहीं डरा तो इसका उतर होगा बैल समझदार था वह धैरवान था उसमें आत्मे विश्वास कूट कूट कर भरा था इसलिए सेर को अपनी तरफ आता देखकर भी नहीं डरा एवं चतुराई पुर्वक युक्ति निकाली इस प्रकार सेर को अपनी तरफ आता देखकर भी बैल नहीं डरा पच्वा प्रस्न सेर को भगाने के लिए बैल ने क्या किया? इसका उतर होगा सेर को भगाने के लिए बैल ने आत्मे विश्वास के साथ गुफा की तरफ मुह करके कहा अरी भागवान तयार रहो आज हमारे बच्चों के लिए अच्छा भोजन मिला है एक सेर इसी तरफ आ रहा है सोर मत मचाना चूप रहना नहीं तो भाग जाएगा जैसे ही पास आएगा मैं सिंग सुसे मार डालूंगा सेर भाग गया क्योंकि उसे बैल खतरनाक प्रानी लगा इस प्रकार सेर को भागाने के लिए बैल ने उपाई निकाला अब आते हैं चटे प्रस्न की और प्रस्न है सियार ने सेर को क्या समझाया तिसका उतर होगा सियार ने सेर को समझाया कि वह बैल है आपके चीज की खाने के चीज है खतरनाक जीव नहीं है आप अपने पूछ मेरी पूछ में बांध लीजिए और चलिए उसके पास देखिए वो आपसे कैसे डर जाएगा तब आप उसे मार कर आहार बना लेना इस परकार सियार ने सेर को समझाया अब आईए सत्य प्रस्न की और बैल ने सेर को दोबारा भी कैसे भगा दिया तिसका उतर होगा बैल ने पूँच बांधे बाग को देखते ही कहा अरे सियार मैंने तुझे दो सेर लाने को कहा था और तु एक ही लेकर आ रहा है इससे तो मेरा पेट ही नहीं भरेगा इतना सुनते ही सेर तेजी से उल्टे पौँद दोड़ पड़ा इस प्रकार से बुढ़ा पैल असियार कहानिक का क्यूशन आंसर यहीं पसमाप्त होता आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें जुरूर बता है तथा दोस्तों के साथ भी सेर करें जृरकन बोर्ड कलासिक सेंदिभासम मंजरी का सभी चैप्टर का क्यूशन आंसर हम इस चैनल पर अपलोड कर रहे हैं तो कृपया सभी चैप्टर का क्यूशन आंसर दके तथा दोस्तों के साथ सेर करें मिलते हैं फिर बिडियो में धनिवाद